हेलो दोस्तों, welcome to my channel, your channel electrical Josh. दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि open circuit, short circuit और close circuit क्या होता है और इन तीनों में डिफरेंस क्या होता है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, open circuit, short circuit और close circuit को समझने से पहले हम ये जान लेते हैं कि circuit क्या होता है, circuit की डेफिनेशन क्या होती है। तो देखिए दोस्तों, ये एक आदमी है, उसको अपने घर जाना है तो कैसे जाएगा? इस रास्ते से ही जाएगा ना। वैसे ही हमारा ELECTRICAL CIRCUIT में होता है। ये जो करंट है हमारा आई, ये फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन है, एक तरह का इलेक्ट्रॉन का फ्लो है। उसको फ्लो होने के लिए भी किसी रास्ते की ज़रूरत पड़ती होगी। तो दोस्तों, करंट को फ्लो होने के, होने के लिए जिस पाथ की ज़रूरत पड़ती है उसे ही हम circuit बोलते हैं। अगर ये स, ये close circuit है और ये बीच में से यहाँ से कट जाए तो वो open circuit हो जाएगा, तो इसमें से करंट फ्लो होगा नहीं। इस circuit की तीन कंडीशन होती है, एक होती है open circuit, दूसरी होती है close circuit और तीसरी होती है short circuit. तो दोस्तों, वन बाय वन इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, पहले हम जानते हैं open circuit के बारे में। मैंने यहाँ एक circuit ड्रॉ करा है, ये देखिए, ये एक fuse है और ये यहाँ एक स्विच है जो कि ओपन है, और ये हमारा लोड है। लोड की जगह आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हो। लोड यानी हमारा पंखा, फ्रिज, टीवी, वॉशिंग मशीन, वो हमारे सब इलेक्ट्रिकल के लोड है, वो एनर्जी कंज्यूम करते हैं। इस, इसी वजह से हमारा करंट का फ्लो होता है। तो दोस्तों, open circuit में हमारा करंट कभी भी फ्लो नहीं होता है, ये याद रखना। क्यों नहीं फ्लो होता है तो ये देख लेते हैं। देखिए, I is equal to हमारा जीरो है, यानी यह हमारा open circuit में करंट फ्लो नहीं हो रहा है। ये ओहम का फॉर्मूला है, R is equal to V by I. अगर आप ओहम का फॉर्मूला नहीं जानते हैं तो मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ हम सिंपली I की वैल्यू हम यहाँ पुट कर देते हैं, तो R is equal to infinite value आ जाती है। One by zero is equal to infinite होता है, तो हमारा जो रेजिस्टेंट है वो इन्फाइनाइट है। तो इसी वजह से open circuit में कभी भी लोड करंट फ्लो नहीं होगा।
दोस्तों, ये open circuit हमारी कब पैदा होती है? जब हमारा ये फेज वायर है वो बीच में से कट जाता है, यानी ब्रेक हो जाता है, तभी ये open circuit की कंडीशन पैदा होती है। अगर ये fuse है, उसका बीच का जो एलिमेंट है वो कट जाता है, ज़्यादा करंट फ्लो होने से उसका एलिमेंट है वो पिघल जाता है, तो भी हमारी open circuit की कंडीशन पैदा होती है। और जो ये स्विच है वो ओपन कंडीशन में होता है, तब भी हमारी ये open circuit की कंडीशन पैदा होती है। और हमेशा याद रखना दोस्तों कि open circuit में हमारा करंट कभी भी फ्लो होता नहीं है और हमारा जो ये इंस्ट्रूमेंट है या उपकरण है जो भी है वो कभी भी चालू होता नहीं है। दोस्तों, अब हम जानते हैं close circuit के बारे में। जैसे ही मैं यहाँ सिंगल फेज सप्लाई दूंगा, ठीक है, ये fuse और न्यूट्रल के ज़रिए या मैं इस लैंप को 230 वोल्ट दूंगा तो ये लैंप जलने लगेगा। ये हमारी close circuit है वो हेल्दी कंडीशन होती है, जिसमें हमारा लोड में जो करंट है वो फ्लो होता है, लोड में से करंट हमारा फ्लो होता है। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि short circuit क्या होता है। और ये जो हमारा ये close circuit होता है वो हमारा जो घर में जो होता है ना, वो हमारा क्लोज ही circuit होता है, क्योंकि हमारा लैंप पंखा सब जल रहा था, जलता है, इसलिए हमको, हम उनको close circuit बोलते हैं। दोस्तों, जानते हैं कि short circuit क्या होता है और ये कब पैदा होता है। देखिए दोस्तों, ये मेरे हाथ में एक वायर है, ये जो आप देख रहे हैं ये इसे conductor कहते हैं। और ये जो conductor के ऊपर ये जो लगा है उसे insulation कहते हैं। जब ये हमारा insulation पंक्चर हो जा, जाता है या ख़राब हो जाता है तभी short circuit पैदा होता है। जब इसका insulation ख़राब हो गया होता है तो ये fuse और न्यूट्रल वायर आपस में टच हो जाए तो short circuit पैदा होता है। दोस्तों, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि फेज़ और न्यूट्रल आपस में टच हो, टच हो जाए तो short circuit होगी। अगर फेज़ और फेज़ दोनों का insulation ख़राब हो चुका है और दोनों एक दूसरे के ऐसे टच में आते हैं तो वह भी short circuit हो सकती है। अगर किसी इंस्ट्रूमेंट है उसकी बॉडी कंडक्टिंग है और ये फेज़ का insulation ख़राब हो गया है तो उसके टच में आने से उस, उसमें भी short circuit करंट फ्लो होगा। तो दोस्तों, आखिर ये करंट इतना डेंजरस क्यों है, तो आइए हम जानते हैं।
तो short circuit में क्या होता है दोस्तों कि हमारा फ़ेज़ और न्यूट्रल शॉर्ट हो जाता है तो रजिस्टेंस की वैल्यू एकदम से घट जाती है। ज़ीरो तो नहीं होती पर ज़ीरो के पास ही होती है। तो फिर ये ओम का फॉर्मूला है, उसमें हम आर की वैल्यू या ज़ीरो रखेंगे तो इनफाइनाइट करंट हमारा इस circuit में से फ्लो होगा। जब इनफाइनाइट करंट हमारा फ्लो होगा तब आग भी लग सकती है और हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है वो भी डैमेज हो सकता है। इसलिए हम ये fuse का इस्तेमाल करते हैं कि जो हमारा short circuit करंट है, जब इस fuse के वायर के एलिमेंट के करंट की रेटिंग से बढ़ता है तब हमारे इस fuse के, ये हमारा fuse है, उसका जो बीच में एलिमेंट है, जब short circuit करंट की वैल्यू इस एलिमेंट की करंट कैपेसिटी की से बढ़ती है तब ये ओपन हो जाता है, यानी बीच में से कट जाता है। तभी हमारा जो ये इंस्ट्रूमेंट यहाँ लगा लगा है वो सेफ हो जाता है। कई और सारे भी short circuit प्रोटेक्शन के लिए इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि एमसीबी, ये प्रोटेक्शन डिवाइसेस सब एमसीबी, एमसीसीबी, fuse, भाई ज़्यादा करंट कैप होगा तो एसीबी, ईटीसी। दोस्तों आशा रखता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आपको थोड़ी जानकारी मिली होगी। तो आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जो इलेक्ट्रिकल फील्ड में वर्क कर रहे हैं या या फिर पढ़ रहे हैं इलेक्ट्रिकल फील्ड में, उसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल ELECTRICAL JOSH को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.